Welcome to Siddiqui's classes. आज हम पढ़ेंगे इनहेरिटेंस ऑफ वन जीन। हम रीडिंग नहीं करेंगे इंग्लिश की, डायरेक्ट हिंदी में समझते चले गए। Let us take example कि हाँ, हम एक एग्जांपल लेते हैं हाइब्रिडाइजेशन एक्सपेरिमेंट का, जो जो मेंडल ने लिया था। उन्होंने क्रॉस कराया टॉल का और ड्वार्फ प्लांट से। टॉल और ड्वार्फ प्लांट लिए उन्होंने, दो मटर के पौधे लिए। Plant to study inheritance of one gene. उन्होंने इनहेरिटेंस स्टडी करी एक जीन की, मतलब हाइट की स्टडी करी उन्होंने। हाइट टॉल और ड्वार्फ, ये उस हाइट की हो गई, टॉल और ड्वार्फ दोनों हाइट है। एक जीन की उन्होंने स्टडी करी। उन्होंने कलेक्ट किए सीड, पहले दो टॉल और ड्वार्फ का क्रॉस कराया, फिर उनके क्रॉस होने से जो सीड बने उनके, उन सीड को उन्होंने कलेक्ट किया और फिर उनको ग्रो किया। ग्रो करने से जो पौधे आए उनको हमने कहा एफ वन जनरेशन कहा। This generation also called filial filial gen progeny या F one generation. Mendel observe that all plant, Mendel ने देखा कि एफ वन प्रोजेनी में जितने भी प्लांट थे सारे ही लंबे थे, like one of its parent. वो अपने एक ही पेरेंट्स पे गए थे, जैसे उनके पेरेंट्स थे बिल्कुल वैसे थे, वो टॉल थे, लेकिन दूसरे वाले पेरेंट्स जो ड्वार्फ था उसके जैसा कोई नहीं था। He made similar observation for the other pairs of traits. जो उन्होंने सेवन जो उनके करेक्टर थे उनसे अलग-अलग भी कराया, सबसे यही आया एफ वन जनरेशन में एक ही पेरेंट ने करेक्टर शो करा, दूसरे ने नहीं करा।
He found that the F one always resemble either one of a parents. ये कह रहे कि एफ वन जनरेशन में एक ही पेरेंट्स का करेक्टर शो हुआ है, the trait of other parent was not seen. दो पेरेंट्स से एक ही पेरेंट का करेक्टर सीन हुआ और जो सीन हुआ उसको कहते हैं हम dominance. Mendel then self pollinated the tall F one. जो एफ वन के हमारे प्लांट्स बने थे, फिर मेंडल ने उसमें ही सेल्फ पॉलिनेशन कराया। तो जो अब हमारी दूसरी जनरेशन आई उसमें जो एक पेरेंट का पहले करेक्टर छिप गया था ड्वार्फ पेरेंट का, वो हमारा एफ टू जनरेशन में शो हुआ। The character was not seen in F one generation, was not express. तो वो हमारा जो हुआ हमारा एफ टू जनरेशन में शो हुआ और वो इस प्रोपोर्शन में हुआ वन अपॉन फोर्थ, कि मतलब जो थ्री प्लांट्स हमारे टॉल हुए और एक ड्वार्फ हुआ, तो टोटल वन और टोटल प्लांट थे फोर, तो वन अपॉन फोर में हुआ और बाकी के थ्री हमारे टॉल हुए। The tall and dwarf trait identical their parents. ये कह रहे हैं कि जो टॉल और ड्वार्फ थे दोनों ही अपने पेरेंट्स की तरह थे, जैसे उनके पेरेंट्स थे। Did not show any blending. Blending means change, उन्होंने कोई चेंज नहीं आया उनमें, मतलब कि कोई तीसरी चीज़ नहीं बनी, जैसे कि टॉल और ड्वार्फ को मिलकर कोई मिडल, कोई पौधा मिडल भी हो सकता था, लेकिन चेंज नहीं आया, या तो टॉल हुआ या ड्वार्फ, कोई मीडियम साइज नहीं बना। नॉन वरा इन बिटवीन हाइट, किसी की मीडियम हाइट नहीं थी। Similar result were obtain with other traits. जैसे कि हमने अभी वो साथ देखे थे, ऐसा ही उन्होंने सब में कराया। फ्लावर कलर, फ्लावर पोजीशन, सबका यही बात रही।
Parental trait was expressed in F1 generation while at F2 generation both trait were expressed in the proportion three is to one. कि ये इसमें हुआ जो हमारी फोर्थ सेकंड जनरेशन थी उसमें ये हुआ three is to one, three plant हमारे टॉल थे और वन ड्वार्फ था। The contrasting trait did not show any blending, मतलब उन्होंने कोई चेंज, वही बात चेंजिंग नहीं आई है, कोई तीसरी चीज़ नहीं बनी, टॉल या ड्वार्फ मिडल पौधा कोई नहीं बना। Based on these observation Mendel propose that something was being stable pass down unchanged. Mendel ने कहा था कि ये ऑब्जर्वेशन उन्होंने देखकर कि टॉल जो प्लांट था, टॉल और ड्वार्फ से यही दो पौधे बने, कोई तीसरा नहीं बना, कि कोई तो चीज़ है ऐसी जो चेंज नहीं आने दे रही है उसमें। From parents to offspring, parents से ऑफ स्प्रिंग में जो चेंज नहीं आ रहा है, कोई तो ऐसी चीज़ है जिन through the gamete over successive generation जो हमारी न्यू जनरेशन में पहुँच रही है, उनको मेंडल ने कहा था factor. Now we call them as gene, जिसको आज हम जीन पढ़ते हैं, मेंडल ने उनको टर्म दिया था फैक्टर। लेकिन जब दूसरे साइंटिस्ट आए विलियम जॉनसन, जिनको दानिश नाम से भी जाना जाता, उन्होंने टर्म दी gene. Gene therefore are a unit of inheritance. ये जीन रिस्पॉन्सिबल होता है कि जो दूसरा करैक्टर शो नहीं होने देता। They contain information that is required to express a particular traits in an organism. Gene जो है वो कंटेन इंफॉर्मेशन रखता है कि पेरेंट्स से जो उनकी जनरेशन में इंफॉर्मेशन जाती है, करैक्टर जाता है, वो जीन में सेट होता है कोड के रूप में। Gene which code for a pair of contrasting trait are known as alleles. They are slightly different from their same gene. ये कह रहे हैं कि जो कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट्स होते हैं उसको हम एलील नेम से जाना जाता है। कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट्स वो हो गए जैसे हाइट, हाइट तो एक, एक करैक्टर उसका हुआ, एक टॉल ड्वार्फ, तो वो हमारा हुआ एलील्स, मतलब दो कंट्रास्टिंग अल्टरनेट करैक्टर, एक दूसरे के अल्टरनेट करैक्टर को हम एलील्स कहते हैं। If we use alphabetical symbol for each gene then the capital letter used for trait express, मतलब कह रहे हैं जब हम अल्फाबेटिकल सिंबल यूज करते हैं, if we use alphabetical symbol for each gene, कि हम ईच जीन के लिए अल्फ़ाबेट यूज़ करते हैं, जैसे कि हमने देखा टी टी करके ये, ये अल्फ़ाबेट, कि जो हम बड़ा कैपिटल है, capital A B C D use करेंगे हम उस करैक्टर के लिए जो डोमिनेंट है, जो फर्स्ट जनरेशन में एफ वन जनरेशन में शो किया था, और रिसेसिव के लिए हम कैपिटल ए बी सी डी का, वो sorry small A B C D का यूज़ करते हैं। इसमें यही बताया है और कुछ खास नहीं।
T and T are alleles of each other, ये एक दूसरे की एलील्स है क्योंकि ये टॉल को कर रही है और ये ड्वार्फ को, तो है तो दोनों एक ही करेक्टर हाइट, तो टॉल और ड्वार्फ तो ये एलील्स है एक दूसरे की। Hence the plant pair of alleles for height will be double T capital T, ये टी टी इस तरह भी हो सकता है। मेंडल ने प्रपोज की थी true breeding taller dwarf pea plant की allele pair of genes for height are identical. ये कह रहा है कि अगर एलिल का पेयर अगर आइडेंटिकल सेम हुआ तो सेम को कहते हैं हम homo, homo mean same, homozygous T T. अब कैसा भी हो, डोमिनेंट हो या रिसीसिव हो, लेकिन अगर सेम सेम है तो हुआ होमोजाइगस, और डिफरेंट होता है तो उसको कहते हैं हम हाइट्रोजाइगस। जैसे कि अगर वो ये टी और टी तो ये हो जाता है हमारा heterozygous. T T and small t are called genotype of a plant while descriptive term tall and dwarf, जो किसको डिनोटेट कर रहा है हमारे टॉल और ड्वार्फ को, are the phenotype that will be phenotype of a plant that had a genotype of TT. इसमें कुल मिला के कह रहे जीनोटाइप वो होता है जैसे कि टी, टी और टी दोनों, ये दोनों कैपिटल टी हो गया और ये कैपिटल स्मॉल, दोनों जो प्लांट है वो टॉल हो गए, लेकिन इनका जो जीनोटाइप है वो जीन ये है। देखने में हमें जो देखकर पता चल जाए वो फिनोटाइप, और जीनोटाइप को हम देखकर पता नहीं लगा सकते। As Mendel, the phenotype of a F1 heterozygote TT to be exactly like the TT parents in appearance. ये कह रहे हैं मेंडल की जो फिनोटाइप है हमारा, ये अगर हमारा पौधा ये होता है, दोनों का ही करेक्टर क्या हुआ, टॉल है, अगर ये उग जाए तो हम फिनोटाइप तो बता सकते हैं देखकर कि ये जो है हमारा जो प्लांट है वो टॉल है, लेकिन हम ये नहीं बता सकते इसमें कि जीनोटाइप क्या है। किसी भी पौधे का हम देखकर जीनोटाइप नहीं बता सकते हैं। He proposed that pair of dissimilar factor, one dominant the other as F1, hence it's called the dominant factor, while the other factor is recessive. ये कह रहे हैं कि जो हमारा करेक्ट, जो करेक्टर एफ वन जनरेशन में शो होता है वो डोमिनेंट होता है, और जो शो नहीं हो पाता उसको हम रिसीसिव कहते हैं। टी यूज़ किया हमने टॉलनेस के लिए और स्मॉल टी यूज़ किया है हमने ड्रॉफनेस, ड्रॉफनेस के लिए, जिसको हम रिसीसिव से जानते हैं। He observed identical behavior for all other character traits pair that he study. It is a convenient to use the capital and lower case of an alphabetical. ये सिर्फ एक ऐसी लॉजिक के लिए हमने यूज़ किया है, ये जीन वरना जीन इस तरह नहीं होते, वो कोड में होते हैं। ये सिर्फ एक लॉजिक के लिए यूज़ किया। और हम जैसे हमने टॉल के लिए टी यूज़ किया है तो ड्रॉफ के लिए डी यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि फिर हम जल्दी भूल जाते हैं। इन्होंने इजी ट्रिक दी है कि टी से टी हमें याद रहे easy.
You will find it difficult to remember. ये कह रहे हैं कि तुम्हें बहुत डिफिकल्ट होगा इस तरह याद रखना, इसलिए स्मॉल और कैपिटल से लर्न करना। Alleles can be similar as in a case of homozygote. ये कह रहा है एलील सिमिलर भी हो सकती है जब इस केस में हो, और डिफरेंट भी हो सकती है जब इस केस में हो। For gene controlling one character height it is a monohybrid. ये कह रहे हैं करेक्टर जो एक जो जीन है वो कंट्रोल करता है एक करेक्टर को, जैसे यहाँ पर कर रहा है वो हाइट के करेक्टर को, उसको कहते हैं हम मोनोहाइब्रिड की जो हमारा वो बनेगा मोनोहाइब्रिड बनेगा। लेकिन और जो ये क्रॉस हुआ दो के बीच में हाइट के ऊपर, उसको कहते हैं मोनोहाइब्रिड क्रॉस। अगर दो करेक्टर को लेकर होता तो वो होता हमारा डाई हाइब्रिड क्रॉस।
इसमें कह रहे हैं कि हमने ऑब्जर्व किया जो रिसेसिव पेरेंट है वो एक्सप्रेस हुआ बिना किसी चेंज हुए एफ टू जनरेशन में, जिससे हम अनुमान लगा सकते हैं कि जो टॉल और ड्वार्फ प्लांट प्रोड्यूस जो गैमेट हुआ उनका वो मियोसिस डिवीजन से हुआ है। The allele of parental pair, जो एलील्स है वो सेपरेट होती है एक दूसरे से। Only one allele is transmitted to a gamete. Gamete के लिए सिर्फ एक एलील जाती है दो में से। दिस सेग्रीगेशन ऑफ एलील ये रैंडम प्रोसेस में होता है। सेग्रीगेशन एलील का 50% चांस रहते हैं बोथ के। In this way the gamete of tall plant capital T, जिसमें से हमारा एक टी जाएगा और ड्वार्फ प्लांट में से भी एक टी जाएगा। ड्यूरिंग फर्टिलाइजेशन टू एलील, जब फर्टिलाइजेशन होता है हमारा टू एलील में तो टी एक पेरेंट से होता है जिसको हमने मान लिया पोलन, मेल का पोलन से हुआ, और जो दूसरा स्मॉल टी है वो उसको माना हमने egg. Are united to produce zygote. अब इन्होंने से दोनों से जाइगोट प्रोड्यूस हुआ जो हमारा हाइब्रिड होकर आया capital T small T. Since these hybrid contain allele which express contrasting traits, the plant are heterozygous. इसमें कह रहे हैं कि जो हाइब्रिड ने कंटेन करी एलील जो एक्सप्रेस होती है वो कॉन्ट्रास्टिंग होती है, मतलब एक दूसरे के अपोजिट होती है, जैसे कि टॉल का dwarf. The plant are heterozygous, और वो जो प्लांट बना वो हमारा हाइट्रोजाइगस है। हाइट्रो मीन्स डिफरेंट, क्योंकि उसमें अलग-अलग वो बनी, अलग-अलग ये वो है alleles. The production of gamete by the parent, the formation of the zygote and F1 and F2 plant can be understood from the diagram called Punnett square. हम ये दोनों ही जनरेशन समझ सकते हैं पुनेट स्क्वायर के थ्रू। ये हमारे यहाँ पर ये पुनेट स्क्वायर है और दोनों क्रॉस, फर्स्ट क्रॉस ये रहा एफ वन जनरेशन का और एफ टू का ये। एज शोन 5.4 फिगर में दिखाया गया है पुनेट स्क्वायर। ये ब्रिटिश के साइंटिस्ट ने किया था, रेजिनाल्ड सी पुनेट ने एक ग्राफिकल रिप्रेजेंट किया था। उन्होंने कॉलम्स बनाया था हॉरिजॉन्टली और वर्टिकली और उसमें गैमेट्स रखे थे मेल और फीमेल के।
The Punnett square show the parental tall, जो टॉल था उसके मेल गैमेट्स थे टी टी, और ड्वार्फ जो थी वो फीमेल पेरेंट्स थी हमारी, उसके जो थे हमारे वो स्मॉल टी था। द गैमेट प्रोड्यूस जो होते हैं उन दोनों से एफ वन जनरेशन में प्रोजेनी में हमारे वो बस हाइब्रिड हुए थे, सारे प्लांट टी थे, बस ये, ये वाला प्रोड्यूस हुआ था गैमेट इन एफ वन। जीनोटाइप ये था। फिर इसमें ही हमने सेल्फ पॉलिनेटेड कराया, एक और लिया कैपिटल स्मॉल टी और उसमें सेल्फ पॉलिनेटेड कराया। द सिंबल, ये हमारा फीमेल का सिंबल है, फीमेल को डिनोटेड करता है और ये मेल को करता है, फीमेल का एग और मेल का pollen. Of F one generation the F one plant of genotype, जो एफ वन का जीनोटाइप रहा हमारा वैसे टॉल थे और जीनोटाइप ये था। The gamete genotype T and T is equal proportion, ये इक्वल रेशियो में थे। When fertilization take place the pollen grain of genotype T have 50% chance of pollinate egg. तो ये जो हमारा मेल अब गैमेट हो गया सेकंड जनरेशन के लिए, तो 50% इस टी के चांस है और 50% इसके, ये वाला भी एग को फर्टिलाइज कर सकता है और ये वाला भी। Also pollen grain have of genotype T, T have 50% chance of pollinate egg. उसमें ये बोला कि इसके भी 50% है, इसके भी, as well as और genotype T. As a result of random fertilization the resultant zygote can be, मतलब हमारे जो वो है जाइगोट ये हो सकते हैं, ये भी हो सकता है, ये भी और ये भी, इनमें से हो सकते हैं। अब हम पुनेट स्क्वायर कॉपी पर कर लेते हैं। इसमें ये हमारे मेल गैमेट है जो वर्टिकली कॉलम में फिक्स रखे हैं और ये हमारे हॉरिजॉन्टल कॉलम में फीमेल। तो अब ये एक टी ऊपर से आया और एक टी यहाँ से आया, फिर एक टी ऊपर से, एक ये यहाँ से, तो ये, तो ये सारे हमारे क्या हो गए, टॉल हो गए, क्योंकि ये जो टी है हमारा ये डोमिनेंट है और जब जिसमें भी ये होगा ये रिसेसिव को अपना करैक्टर शो नहीं करने देने का। तो एफ वन जनरेशन में हमारा एफ वन प्रोजेनी में जो हमारा हुआ वो ये आया जीनोटाइप और सारे टॉल हो गए फिनोटाइपिक। अब आता है हमारा F two generation. F two generation में क्या हुआ, अब हमने एफ टू जनरेशन में सेल्फ पॉलिनेशन कराया। सेल्फ में हमने यही एक यही ले लिया, ये गैमेट्स ले लिए हमने सेम मेल और फीमेल के, एक ये और ये सेल्फ, जब इनका सेल्फ पॉलिनेशन कराया तो इनको इस तरह रख लिया। फिर एक गैमेट यहाँ से आया, एक मेल का एक फीमेल का, फिर एक मेल का एक, ये एक ऊपर का टी क्योंकि वर्टिकल कॉलम से, एक हॉरिजॉन्टल से, वर्टिकल से ऊपर से टी आया और इधर से भी। तो यहाँ पे हमारा अब देखते हैं टॉल और ड्वार्फ कितना आया। ये टॉल होगा, टॉल टॉल टॉल, ये तो हमारा होमोजाइगस डोमिनेंट होगा क्योंकि बिल्कुल सेम है, और ये हाइब्रिड है तो ये होगा हेट्रोजाइगस, लेकिन तीनों टॉल ही हो गए। फिनोटाइप हम देख के बता देंगे कि तीन टॉल है और वन ड्वार्फ है, लेकिन जीनोटाइप में ऐसा नहीं होता, हम देखकर नहीं बता सकते उसमें जीनोटाइप में कितनी वैरायटी बनी। एक तो हमारा ये बना, ये हमारा थ्री टॉल्स आए और वन ड्वार्फ, लेकिन जीनोटाइप में हमारे तीन क्वालिटी बनी है। एक तो बनी है ये प्योर जो हुआ, फिर हाइब्रिड की बनी है एक, और तीसरी बनी है ये। तो ये कितना है, वन इस टू रेशियो में वन टू, हाइब्रिड वैरायटी टू हुई हमारी और वन ये है। तो ये हमारा रेशियो आ गया एफ टू जनरेशन का, ये हमारी हो गई एफ टू जनरेशन का one is to two is to one. तो इसमें हम इस तरह भी देख लेते हैं कि अब देखते हैं बुक से, ये रहा, from the Punnett square it is easily seen that कि हम देख चुके हैं कि वन अपॉन फोर है रैंडम टी टी का, कि ये जो हमारा प्योर होमोजाइगस है ये वन बार आया तो फोर टोटल प्लांट थे तो वन अपॉन फोर। अब हमारा ये जो दूसरा था हाइब्रिड था ये हमारा टू टाइम आया था, लेकिन फोर टू टाइम आया था और टोटल पौधे थे हमारे फोर, तो ये यहाँ से डिवाइड हो गया टू वन जा टू, टू टू जा फोर, तो वन अपॉन टू। यहाँ पे बोल दिया वन अपॉन टू इतनी बार आया और ड्वार्फ भी वन बार आया था, वन चार में से एक पौधा इसका। तो हालांकि द एफ वन जो बल्कि हमारी एफ वन जनरेशन थी उसमें हमारा जीनोटाइप ये था और फिनोटाइपिक ऑल टॉल थे, but the phenotypic character seen is tall. ये बोल दिया कि जो क्या था वो टॉल था, जो फिनोटाइपिक हम देख सकते हैं अपनी आंखों से। बल्कि एफ टू जनरेशन में हमारे तीन पौधे जो थे, तीन पौधे हमारे टॉल थे और उसमें एक ड्वार्फ था। वी आर सम ऑफ उस उन तीन में कुछ तो ये हो सकते हैं क्योंकि जो हमारा टॉल प्लांट है उसकी दो ही कंडीशन हो सकती है, या तो प्योर होगा वो या फिर हाइब्रिड, इन दो कंडीशन में या तो ये या वो, ये रहा ये या ये। एक्सटर्नली नॉट पॉसिबल, ये बताना पॉसिबल नहीं है कि हम किसी पौधे को देखकर कह दे टॉल तो होगा ही वो, लेकिन ये नहीं बता सकते कि प्योर है या हाइब्रिड है, होमोजाइगस है या हेटेरोजाइगस है, यही बात बोली है यहाँ पर। फिर आता है कि within the genotypic pair, within the genotypic pair T T only one, one character T tall is express, सिर्फ टी एक्सप्रेस करता है टॉल का करेक्टर, जिसको हम डोमिनेंट भी कह सकते हैं, और दूसरी जो एलील है वो हमारी ड्वार्फ की है। Due to this dominance one character, dominance वो होता है, इस डोमिनेंस की वजह से रिसेसिव करेक्टर अपना आप को एक्सप्रेस नहीं कर पाता एफ वन जनरेशन में।
एफ टू जनरेशन का रेशियो हमारा थ्री अपॉन वो थ्री अपॉन फोर आया, फोर पौधों में से थ्री हमारे टॉल निकले। और जो हमारा जीनोटाइपिक रेशियो था वो ये है, यहाँ पर दिखा दिया गया। और फिनोटाइपिक हम देख के बता सकते हैं, तीन पौधे हमारे बड़े थे फोर में से। तो अब ये बोल रहे हैं कि ये उसमें रह उसमें रहते हैं कि हाफ हाफ फ्रिक्वेंसी जाती है इनकी, जैसे कि इसमें ये दिखाया है टी और T is equal frequency of half expression is expanded as given below. तो बस कुछ नहीं कि ये बाइनोमियल हमने ये यूज़ किया था मेंडल ने और एक्सप्रेशन किया था प्रोबेबिलिटी का उन्होंने जिस तरह भी मैथमेटिकली। तो उन्होंने लिया हाफ, जो हमारा ये वाला गैमेट भी हाफ चांस इसके है और हाफ चांस इस वाले, हाफ चांस हमारे इस गैमेट के है और हाफ चांस इसके है। तो अब हम इस यहाँ पे उन्होंने इस फॉर्मूला का यूज़ किया है, ये ये इस तरह खुलेगा जब ओपन होगा, जैसे A X plus B Y का स्क्वायर था तो ये इन्होंने खोला है यहाँ पर, ये जो दिखाया है A X plus B Y bracket into फिर दोबारा से A X plus B Y दो बार ब्रैकेट में, ये यहाँ पे इसी तरह खुला। अगर किसी के समझ में नहीं आया तो वो कमेंट कर दे, एक वीडियो सेपरेट बन जाएगी इस पर। मेंडल ने सेल्फ पॉलिनेटेड जब किया था एफ टू जनरेशन में तो उन्हें ड्वार्फ प्लांट मिला था। जब उन्होंने बार बार करा गया वो सेल्फ पॉलिनेशन तो एफ थ्री एफ फोर में भी उन्हें ड्वार्फ प्लांट मिला, जिससे ये पता चला कि जो हमारा ड्वार्फ प्लांट है वो होमोजाइगस है, मतलब कि दोनों जो उसके एलील्स है वो सेम है। फ्रॉम द प्रीसीडिंग पैराग्राफ ऊपर ये क्लियर हो चुका है, जो जीनोटाइप रेशियो है कैन बी कैलकुलेट, उसे हम कैलकुलेट कर सकते हैं मैथमेटिकली। जैसे अब हमने यहाँ पर ये जीनोटाइपिक रेशियो कैलकुलेट किया मैथ्स की हेल्प से, ये कह रहे हैं कि कर सकते हैं, उससे हमें ये पता चल गया by simple simply looking at phenotype, और फिनोटाइप को हम देख सकते हैं, जीनोटाइप को कैलकुलेट कर सकते हैं। It is not possible to know genotypic composition, लेकिन ये जानना पॉसिबल नहीं है कि जैसे हमारा ये जो प्लांट है, हमारा ये जो प्लांट है टी टी और ये, ये कैपिटल एंड स्मॉल की कौन सा वाला है वो होमोजाइगस है या हेट्रोजाइगस है। अब इसको समझने के लिए उन्होंने करा था जो वो टेस्ट क्रॉस। अब इसके लिए हमने टेस्ट क्रॉस करा था, मेंडल ने क्रॉस करा था टॉल प्लांट का from F two, F two generation में, from F two with a dwarf plant की ड्वार्फ प्लांट लिया और हमने क्या करा, उम, उसका टॉल प्लांट से क्रॉस कराया जिसका नाम हुआ टेस्ट क्रॉस। लेकिन हमें ये नहीं पता था कि जो हमारा टॉल प्लांट है वो उसका होमोजाइगस है या हेट्रोजाइगस है। ये हुआ हमारा हेट्रो और ये हुआ होमो कि कौन सा जाइगस है। तो इस पता लगाने के लिए उन्होंने क्रॉस कराया था टेस्ट क्रॉस।
It is a typical test cross organism pea plant में उन्होंने कराया था, जिन्होंने डोमिनेंट फिनोटाइप, डोमिनेंट फिनोटाइप लिया था, मतलब डोमिनेंट फिनोटाइप जो हमें दिख रहा था, जैसे कि टॉल डोमिनेंट फिनोटाइप है, जो हम देख के पता लगा है टॉल डोमि-, डोमिनेंट है और देखा तो फिनोटाइप। क्रॉस कराया था हमने रिसीसिव पेरेंट से, जैसे कि हम करा दे ड्रॉफ से, या फिर दूसरा करैक्टर ले ले हम टॉल प्लांट, उसका दूसरा लिया हमने वॉयलेट कलर फ्लावर का, हम वाइट से करा दे, वॉयलेट जो है हमारा वो क्या है, डोमिनेंट है। The progenies of such cross can easily be analyzed to predict and genotype of a test organism. हम उससे जीनोटाइप उसका बता सकते हैं टेस्ट क्रॉस से जब ऑर्गेनिज्म का करेंगे। ये फिगर 5.5 में हमने किया है बुक में। इसमें वॉयलेट कलर फ्लावर है जिसको हमने वॉयलेट को डब्लू से डिनोटेट किया है और वॉयलेट कलर हमारा डोमिनेंट है क्योंकि एफ वन जनरेशन में शो हो जाता है, और ये हैवी है किस पे, वाइट कलर पे, जिसको हमने स्मॉल डब्लू से डिनोटेड किया है। अब हमें यहाँ पे क्वेश्चन दिए गए हैं कि यूजिंग करो तुम पुनेट स्क्वायर का और नेचर बताओ ऑफ स्प्रिंग का और क्या तुम्हें रेशियो मिला। दोनों वही क्वेश्चन है, जीनोटाइप बताना है हमें क्योंकि टेस्ट क्रॉस से हम जीनोटाइप का ही पता लगाते हैं। ये जैसे कि हमने ले लिया होमोजाइगस रिसेसिव वाइट कलर का फ्लावर ले लिया, और दूसरा अभी हमें पता नहीं है कि ये क्या है, हमारा हेट्रो है। अगर ये होमो हुआ तो फिर ये हुआ, और अगर हेट्रो हुआ अलग अलग हुआ तो ये होगा। तो ये अब हम क्रॉस करके पता चलेगा। अगर हम क्रॉस करते हैं, बस हमें ये पता है कि हाँ वॉयलेट कलर का फ्लावर है हमारा, जो हमारा डोमिनेंट फिनोटाइप है, डोमिनेंट फिनोटाइप है, लेकिन जीनोटाइप हमें नहीं पता जीनोटाइप क्या है, वो पता करेंगे हम। जब वाइट प्लांट से क्रॉस हुआ, अगर ऑल प्लांट बनते हैं हमारे फिर वॉयलेट फ्लावर के, तो जिससे हमें पता चल गया जो हमारा हमने अननोन फ्लावर लिया था उसका जीनोटाइप था हमारा, हाँ हमारा जीनोटाइप था होमो, सेम था होमोजाइगस। अगर उसमें कुछ वाइट फ्लावर भी आ जाते हैं, जब हमने क्रॉस कराया था उसका वाइट फ्लावर भी आते हैं तो उसमें हमें पता चल जाता कि हेट्रो था हमारा। तो ये टेस्ट क्रॉस जो होता है हमारा जीनोटाइप जानने में हेल्प करता है। ये दोनों चांस हो सकते हैं कि हाफ ऑफ फ्लावर वॉयलेट हो गए और कुछ उसमें वाइट हो गए, वॉयलेट और वाइट दोनों। अननोन फ्लावर जो है हमारा यहाँ से अगर वो ये होता है तो हमें पता चल गया कि जो अननोन फ्लावर था जिसका हमें जीनोटाइप नहीं पता था, सिर्फ ये पता था कि वो पर्पल कलर का है और पर्पल कलर डोमिनेंट है, तो हमें पता चल जाएगा हमारा अननोन फ्लावर हाइट्रोजाइगस है अगर उसमें वाइट वाइट फ्लावर भी दिखा और वाइट नहीं दिखता है, ओनली सारे पर्पल होते हैं, तो हमें पता चल जाएगा वो होमो था, सेम, सेम डोमिनेंट था। फिर आता है based on his, his observation on monohybrid cross Mendel propose general two rule, कि मेंडल ने दो रूल्स बताए थे इस क्रॉस से, ये जो मोनोहाइब्रिड क्रॉस था वो टू रूल्स थे, हम जिसको जानते हैं लॉ ऑफ इनहेरिटेंस या प्रिंसिपल लॉ ऑफ इनहेरिटेंस के नाम से जाने जाते हैं। Law of dominance, law of segregation.